आख संदीप और मैं यूटूब चैनल फटे तक हसो तो दोस्तों क्या बूलने वाला थे तुम लोग को हां कि अम्या यह बूलने वाला थे तुम लोग को कि मेंको काफी दिनों से एक ऐसा लग रहा था कि कुछ YouTube में वीडियो डालनी चाहिए कुछ लोगों को मनोरंजन करना चाहिए मनोरंजन दंत मनजन ये मनजन नहीं मनोरंजन मनोज भी नहीं तुम लोग को लग रहा होंगा मनोज वो शांती न करगा है ना न्यूजिलांड का मनोज वो मनोज नहीं मनोरंजन रहे है अम्यूजमेंट एंटर्टेन्मेंट ये करने का सोच रहा था मैं काफी दिनों से लेकिन तुम लोग को पता है यार मेरे भी पीछे बहुत काम रहते अभी रिसेंटली नासा ने बुलाय था उसका वो रॉकेट है न अन्च लारा दकैने अबर हो गया उसका रॉक्स का मालूम मेर को घुद्र है तो अब शांती से सुनों यह यह एक बनावती कहानी है और यह कहानी किसने बनाई नहीं है और कोई बुक में भी नहीं है यह कहानी मेरे दिमाग में है इमाजिनेशन एक मुझे बहुत आदत है इमाजिन करने का तो जब मैं स्कूल में था शायद 8 9 की बात है 2005-2006 में तब जो पुट्टे बढ़ते मेरे आजुबाजु में उनको मैंने एक्स्प्रेंट करके बता है बाकाई था जो बोड रहे था ब्लैक बोड वहापे भी ऐसा डाइग्राम ड्राउ करके बता है तो आप लोग को भी बताऊंगा मैं एक बक्री रहती है बक्री मालूम है ना काफी लोगों को बक्री ने मालूम इंग्लिश वाले लोग है आपे बहुत सारे लोग इंग्लिश वाले है अभी भी नी समझा ये बक्री तो एक बक्री रहती फ्रेंड्स वह बक्री को जाना रहता है एक रास्ते से रास्ता पूरा फ्लाट रहता है लेकिन रास्ते के बीच में एक पहाड रहता है ऐसा टोक वाला पहाड ये देख इदर आइसा आइसा पहाड और नीचे समझा तो ये बक्री चल चल के चल चल के चल चल के आती पहाड पे चड़ती एक दम टोक पे चड़ती पहाड पे थोड़े रुकती वहाँ पे रुकने के बाद बक्री सोस्ती तुम लोग भी सोच रहोंगे शाला क्या पागल है ये क्या बात कर रहा है इमाजिनेशन मेरा मेरा इमाजिनेशन हैं अब बक्री फिर पाड पे जो रहती है उतर जाती हूँ हो गई कानी खतर है कानी में क्या था अब बोजन ये भी सोच रहोंगे कानी में क्या था कुछ भी तो नहीं था खानी में कानी कैसी क्या कानी है ये तो है मित है ये मित बहुत बड़ा मित है अरे बाबा सुमित नहीं सुमित नहीं मित है मित बक्री आई पहाड पे चड़ी थोड़ी दर रुखी अब ताई को रुखीं ही जाते दर उसको भी उसकी काम धन दे ना उतर गई चले गई खतम विशे खतम अगले वीडियो में मिलते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक शेर कमेंट जरूर स्टिल ने बाई पटे तक हसो